एक मानसिक रोगी महीला कशव घर के बात्रूम में जली हुई अवस्था में मिला है महीला का नाम मंजू उम्र 46 साल है बता दे कि घटना बीते रात की है महीला पिछले 15 सालों से बिमार चल रही थी आपको बता दे कि 36 गड के चीकली वार नंबर 6 निवासी मंजू राजपू बीते रात को अपने ही गर के बात्रूम में मृत पड़ी हुई मिली है जिसकी जानकारी मृतक के पती बहादूर सिंग राजपूत ने चिकली थाने में आसुफे दी वहीं चिकली थाने ने पंचनामा तयार कर जान शुरू कर दी मृतिका के पती का कहना है कि हर रोज की तर रात दस बजे खाना खाकर सो रहे थे कब बात्रूम गई और आग लगाई जानकारी नहीं जब सुबह नेंद खुली तो बात्रूम में मृत पड़ी मिली फिलहाल घटना की सही जानकारी पी-म रिपोर्ट के बाद ही सामने आएगी रसनाद गाउं से समधाता इल्ला सिद् कोई मालू मैं सुबह साथ बजे उठा ना तो देखा गेट खुला था बात्रूम का अंदर जाग देखा तो महीं पर पड़ी हुई थी वह दस बजे कासपास खाना खाये हम लों फिर लेटे थे अभी कितना समय उठी में जानकारी नहीं इसके बारे नहीं तो कल कुछ बहस हुई थी कोई बहस बाजी यह इनके मान से की स्थी कैसी थी स्थीत है कुछ दिन से ख़āब थी थोड़ा से डिश्टर्ब रहत है कितले सालों से चल रहत है क्रीब कंद शीट्रा साल से चल रहत knocking परिवार में कित्ते लोग है तो जैसे इनका इलाज चल रहा था तो उस दौरान भी कभी इन्होंने कभी कोशिस की है नहीं आसे तो कभी नहीं की है तो इसके बारे में आपको बीदिन की है आप सबेरे सारे आट बजलगभष भाधूर शिंग राच्वूर बहुर दर्जे गराई जी कि मेरे पत्नी के दज बजल आपको खोगे ठेखाना खाके और सबेरे उठा बात्रूम गया तो देखा पत्नी जले वो पड़ी है बात्रू इनन ट्रूम टूम कामा कुंछ जाने हो लेकिन उनको पहले से पूरू से आप जाने हो ना इनके साथ तूрь नबेटता है आपका तो कैसे था आपके साथ उसमी का संबंध। तो आपको पता है कि उनके अपने जाती थे आपका क्या नाम है केसर और आपका क्या नाम है तो आपको पता है कि उनके अपने मतलब दवाई गोली चल रही है इलाज चल रहा है साथ गोली खता हो जाते तर दुरूब जातों दूरूब जातों ऐसे ही लेड़े इस व्रबरे पाने के लिए बैल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें हैंनेवान